रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की मोस्ट अवेटेड फ़िल्म ब्रह्मास्त्र का ट्रेलर अब से कुछ ही समय पहले रिलीज़ किया गया है। खैर, हम कह सकते हैं कि ये फ़िल्म इंतज़ार के लायक थी, लेकिन इस बात की गारंटी है कि इस फ़िल्म को कोई इग्नोर नहीं कर पाएगा। सबसे ज़्यादा डर लग रहा था इस फ़िल्म के वीएफएक्स को लेकर, लेकिन ट्रेलर में तो मामला उल्टा ही पड़ गया है। वीएफएक्स ब्रह्मास्त्र की कमज़ोरी नहीं, सबसे बड़ी ताकत लग रही है। आज तक किसी भी बॉलीवुड फ़िल्म में इस लेवल का स्पेशल इफेक्ट्स नहीं देखे होंगे। और अब इस मूवी को हॉलीवुड फ़िल्म से कंपेयर करने नहीं बैठ जाना, क्योंकि हॉलीवुड फिल्म्स बनती है तीन हज़ार करोड़ में और बॉलीवुड फ़िल्म बनती है तीन सौ करोड़ से। और एक चीज़ आपने नोटिस की, ट्रेलर में जो सेवियर है उन्हें ब्लू लाइट दी गई है और ट्रेलर्स में जो विलन है उन्हें रेड लाइट दी गई है। लेकिन रणवीर के सीन्स पे रेड प्लस ब्लू दोनों लाइट्स देखने मिलेगी, मतलब रणवीर में अच्छाई भी है और बुराई भी। अब अपना हीरो किस तरफ़ झुकेगा वो फ़िल्म देखने के बाद ही पता चल पाएगा। जिनका ये मानना है कि तीन मिनट के ट्रेलर में सब कुछ बता दिया है तो ऐसा नहीं है। असली कहानी हम लोगों की सोच से बहुत आगे है। वीएफएक्स के बाद म्यूज़िक दूसरी वो चीज़ है जो ट्रेलर को कंप्लीट करती है, वरना आंखों को वीएफएक्स इम्प्रेस कर देगा, लेकिन जब तक कानों में वो गूज़बम्प्स देने वाला म्यूज़िक सुनाई नहीं देता तब तक ट्रेलर में मज़ा नहीं। और इस ट्रेलर का बैकबोन साबित हुआ है फ़िल्म का म्यूज़िक। ब्रह्मास्त्र एक परफेक्ट फ़िल्म ना सही, लेकिन इंडियन सिनेमा में कुछ नया ट्राई करने की कोशिश तो है। आपको ट्रेलर कैसा लगा हमें कमेंट्स में बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए viralbollywood को।